नमस्कार, न्यूज़ क्लिक में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आप देख रहे हैं हमारा बहुत ही खास कार्यक्रम इतिहास के पन्ने मेरी नज़र से। कभी-कभी देश में महत्वपूर्ण घटनाएँ आपके अपने जीवन के वाटरशेड डेवलपमेंट्स के साथ कोइंसाइड करते हैं। मुझे यकीन है आपके साथ भी कभी ना कभी कुछ ऐसा ही हुआ होगा। आप अच्छी तरह जानते हैं इस कार्यक्रम में हम व्यक्तिगत उपलब्धियों या अनुभवों के बारे में बात नहीं करते हैं। कोई छोटा सा रेफरेंस आ जाए तो अलग है, परंतु फर्स्ट पर्सन पर्सनल प्रोनाउंस को हम बाहर रखते हैं। यह परंपरा आज इसलिए टूट रही है क्योंकि ठीक एक दशक पहले मार्च 2013 में मेरी नरेंद्र मोदी की जीवनी प्रकाशित हुई थी। इस किताब के प्रकाशन से मेरी प्रोफेशनल स्टैंडिंग एनहांस हुई थी, लेकिन इसी पीरियड में पुस्तक के प्रकाशन से अधिक महत्वपूर्ण नरेंद्र मोदी का एक राष्ट्रीय नेता के रूप में उभरना वो घटना थी। जहाँ तक मेरी किताब का सवाल है, हम खुशकिस्मत थे कि हमारा आकलन सही रहा कि उनके राष्ट्रीय स्तर के नेता बनने के संभावना बेहद उज्जवल थी और इसीलिए किताब पर पहले से काम शुरू कर दिया था, तो प्रकाशन की टाइमिंग सही रही। आज हम बात करेंगे मोदी कैसे 2013 में एक क्षेत्रीय नेता या रीजनल लीडर से राष्ट्रीय नेता, नेशनल स्टैंडिंग वाले लीडर और बीजेपी के प्रधानमंत्री के पद के उम्मीदवार के तौर पर उभर कर आए उसी पीरियड में। हम इशारा करेंगे भारत कैसे बदला है पिछले एक दशक के दौरान। दिसंबर 2012 के तीसरे सप्ताह में मोदी ने गुजरात में विधानसभा चुनाव में अपनी पार्टी को तीसरी बार जीत दिलाई थी। इलेक्शन कैंपेन के दौरान मोदी का इमिनेंट इमरजेंस नेशनल लेवल पे स्पष्ट हो गया था। अक्टूबर 2012 में कैंपेन के दौरान जब British high commissioner sir James Bevan Gandhinagar में मोदी से मुलाकात करने गए तो ये बात क्लियर हो गई। हम जानते हैं कि 2002 के गुजरात दंगों के बाद कई पश्चिमी देशों ने मोदी को वीसा देने से इनकार कर दिया था। मोदी के साथ सर जेम्स बेवन की मुलाकात ने मोदी से मिलने वाले अन्य पश्चिमी देशों के दूतों के लिए एक ट्रिगर पॉइंट की तरह एक्ट किया था।
वेस्टर्न पावर्स को मोदी को रीच आउट करने से संकेत मिला कि वे 2014 के लोकसभा चुनाव में मोदी के प्रधानमंत्री चुने जाने की संभावना के लिए खुद को तैयार कर रहे हैं। मोदी ने जनवरी 2013 के पहले और दूसरे सप्ताह में नई दिल्ली का दौरा किया। यह यात्रा आधिकारिक या फिर ऑफिशियल तौर पर प्रवासी भारतीय दिवस के वार्षिक सम्मेलन और कुछ अन्य सरकारी बैठकों में भाग लेने के लिए थी। लेकिन जब वे राजधानी में थे, उन्होंने जर्मन राजदूत के आवास पर कई यूरोपियन यूनियन नेशंस के एम्बेसडर्स के साथ एक लंचन मीटिंग की थी। दिलचस्प बात यह है कि मोदी और पब्लिसिटी हमेशा साथ साथ चलते हैं। हमेशा अपनी बैठकों को प्रचारित करने के लिए वे उत्सुक रहते थे, परंतु इस मीटिंग का खुलासा एक महीने तक नहीं हुआ और वो भी तब जब एक एंटरप्राइजिंग पत्रकार को इसकी भनक लगी और उसने उस पर एक रिपोर्ट लिखी। जनवरी 2013 में यूरोपियन यूनियन के राजदूतों के साथ मोदी की बैठक के अलावा एक और महत्वपूर्ण घटना उस समय हुई थी। वो थी भाजपा द्वारा नितिन गडकरी के स्थान पर एक नए पार्टी अध्यक्ष, पार्टी प्रेसिडेंट राजनाथ सिंह को चुनना। गडकरी के खिलाफ भ्रष्टाचार के आरोप थे। 2023 की तरह 2013 में भी नौ राज्यों में विधानसभा चुनाव होने थे। अगर पार्टी अध्यक्ष के खिलाफ भ्रष्टाचार के आरोप हैं तो ये एथिकल रूप से उचित नहीं होता। पार्टी ने ये सोचा, इसलिए परिवर्तन की बात शुरू हुई। राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ का टॉप ब्रास गडकरी का समर्थन कर रहा था, लेकिन दूसरों की अपनी मर्ज़ी थी। आडवाणी समेत दूसरे नेताओं के विचार अलग थे, वे गडकरी को रिप्लेस करना चाहते थे। सवाल था, कौन होगा? मोदी का भी नाम चला, पर उन्होंने प्रस्ताव ठुकरा दिया। ऑब्वियसली वो प्रेसिडेंट नहीं बनना चाहते थे, पीएम कैंडिडेट शायद बनना चाहते थे। कॉम्प्रोमाइज कैंडिडेट के तौर पर राजनाथ सिंह को सर्वसम्मति से चुना गया। इस चुनाव को पार्टी के राष्ट्रीय परिषद द्वारा एंडोर्समेंट अनिवार्य था। मार्च 2013 को पहले एक दिवसीय नेशनल एग्जीक्यूटिव और उसके बाद दो दिवसीय नेशनल काउंसिल के बैठक। इंडिया टुडे की वेबसाइट पर एक कर्टन रेजर रिपोर्ट का हेडलाइन था, all eyes on Narendra Modi as BJP national executive meets today.
रिपोर्ट ने कहा था, Modi is expected to be in the limelight at the meeting with voices having already risen for declaring him as prime ministerial candidate for the general elections. Advani party के पीएम उम्मीदवार नॉमिनेट किए जाने वाले अन्य उम्मीदवारों में शामिल थे। उन्होंने मोदी को न्यूट्रलाइज करने के लिए एक सेक्युलर सा दिखने वाला पत्ता खोला या फिर खेला। अपने भाषण में उन्होंने पार्टी द्वारा charter of commitments to minorities के बारे में बात की। एग्जैक्ट कोट था उनका, I believe that the mutual equation between the BJPs and the minorities must be changed in order to achieve a fundamental transformation in India's democracy, development and national integration. The BJP must take the initiative in this direction by including a charter of commitments to the minorities in its agenda of governance and development. ये उनके भाषण का अंश था। आडवाणी लाइन पूरी तरह से मोदी के विपरीत थी। हालाँकि आडवाणी कोई नेहरूवादी सेक्युलरिस्ट नहीं थे। उन्होंने तो आखिरकार आपको याद होगा राम रथ यात्रा से भारतीय जनता पार्टी को लॉन्च किया था और उसी के साथ देश में सांप्रदायिक हिंसा की घटनाओं में भारी वृद्धि हुई थी। मोदी लाइन इंक्लूसिव नहीं थी। सितंबर 2011 में उन्होंने सद्भावना मिशन नाम का अपने कार्यक्रम की शुरुआत की थी। एक सूफी मौलवी ने उन्हें एक ट्रेडिशनल टोपी या फिर जिसको स्कल कैप बोला जाता है भेंट की थी। मोदी ने लेने से इनकार कर दिया था। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार, जो उस समय एनडीए में थे और पीएम बनने की महत्वाकांक्षा देख रखते थे, व्यंग से मोदी के नाम पर बयान जारी किया था। मोदी जी, ये हिंदुस्तान है, यहाँ कभी टीका लगवाना पड़ता है तो कभी टोपी पहनना जरूरी है। तब से अब तक मोदी ने टोपी नहीं पहनी। टोपी दरअसल अल्पसंख्यकों या फिर माइनॉरिटीज के पब्लिक एम्ब्रेस का एक सिंबल या प्रतीक था, अभी भी है। पिछले 10 सालों में जब मोदी पीएम कैंडिडेट या पीएम रहे हैं, उसका शायद एक महत्वपूर्ण इंपैक्ट ये है, सिंबॉलिक इशारों को अब जरूरी नहीं समझा जाता है। अल्पसंख्यकों को ये भाव देना एसेंशियल नहीं समझा जाता है कि उनकी परंपराएँ भी इसी देश की हैं। आवश्यकता क्या है? What is the need for it? Modi ने किसी दूसरे कॉन्टेक्स्ट में यही वाक्य का इस्तेमाल किया था। फिर पता चला ये तर्क उनके एक्शंस के बुनियाद में अक्सर देखा जाता है।
मार्च 2013 में नेशनल काउंसिल की बैठक के बाद जल्द ही भारतीय जनता पार्टी पूरी तरह से मोदीमय हो गई। आडवाणी, जसवंत सिंह और उमा भारती जैसे कई नेताओं ने जून 2013 में गोवा में पार्टी की राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक में शामिल नहीं होने का फैसला किया। Times ऑफ इंडिया की हेडलाइन थी, Narendra Modi is the face of the party now. Goa में स्पष्ट हो गया मोदी ही बीजेपी के पीएम कैंडिडेट होंगे, बस घोषणा होने की देर थी। यह घोषणा आखिरकार सितंबर 2013 में नई दिल्ली में पार्टी अध्यक्ष राजनाथ सिंह द्वारा की गई। मोदी की जश्न पार्टी थोड़ी नम हो गई जब आडवाणी ने विरोध का एक पत्र जारी किया जो उन्होंने पार्टी अध्यक्ष को लिखा था। आडवाणी संसदीय बोर्ड, पार्लियामेंट्री बोर्ड की बैठक में शामिल नहीं हुए। उस मीटिंग में जिसमें मोदी को पार्टी के पीएम उम्मीदवार के रूप में नॉमिनेट किया गया था। मोदी का पीएम बनने का कैंपेन जो अब तक अनऑफिशियली चल रहा था, अब फॉर्मली शुरू हो गया। कुछ ही महीनों में मोदी ने पार्टी का फुल कंट्रोल अज्यूम कर लिया। वक्त के साथ तो राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ की संघ परिवार के अंदर मॉरल अथॉरिटी इरोड हो गई। 2013 के भारतीय जनता पार्टी की पूरे इंटरनल डेवलपमेंट्स में कहीं भी कोई फैसला डेमोक्रेटिक तरीके से नहीं लिया गया था। और अब हिंदुस्तान को मदर ऑफ डेमोक्रेसी कहा जाता है। विडंबनाओं का दौर 2013 में नहीं खत्म हुआ। आगे क्या और कुछ हुआ आप काफी हद तक जानते हैं। इतिहास के उन पन्नों पर हम कभी और फोकस करेंगे। आज यहीं समाप्त करते हैं। नमस्कार।